Exam Worrier के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। जो UTET का पेपर हुआ था उसका हमने पेपर फर्स्ट का फर्स्ट LANGUAGE-ENGLISH को डिस्कस कर लिया था। अब जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो सेकंड LANGUAGE-ENGLISH के। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को एक बार Subscribe कर दें और साथ ही Share भी करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो इसमें बताना है choose the word with the correct spelling. तो ठीक है, तो इसमें सबसे ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी हमारे क्या है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, करेक्ट करेक्ट स्पेलिंग हमारी A C Q U I T double T double T E D acquitted होता है। तो ऑप्शन हमारा डी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमें यहाँ पर डिस्क्राइब द फ्रेज, फ्रेज बताना है, डिस्क्राइबिंग फ्रेज। तो a difficult person to please, इसको कहते हैं फेस्टिडियस कहते हैं। ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा। और पर्सन हु हेट विमेन, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मिसोगाइनिस्ट हो जाता है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है अब ईडियम से। ठीक है, idiom hit the sack, hit the sack का मतलब होता है गो टू स्लीप। ठीक है, go to sleep, that is option B इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है we should strive for the country development, हमें क्या दिखाना है, एंटोनियम बताना है। तो इस डेवलपमेंट का हमारा क्या हो जाएगा, एंटोनियम हो जाएगा रेट्रोग्रेशन, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमें स्पीच, फिगर ऑफ स्पीच बतानी है। The camel in the shape of desert is, यहाँ पर वो जो फिगर ऑफ स्पीच होगी option D that is metaphor. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हम यहाँ पर हमें choose the appropriate active voice to the given statement from the option provided. Priyanka has solved the issue, तो the issue has been solved by the Priyanka, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Option C will be the right answer. Next question है हमें ट्रांसफॉर्म करना है फॉलोइंग सेंटेंस को नेगेटिव में without changing its meaning. With सही है, hardly had Ram seen me when he called, तो इसका आंसर हो जाएगा option A no no sooner had Ram seen me than he called me, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है चूज द करेक्ट अल्टरनेटिव। तो Rohan dash the movie before he read the review, तो हैड वॉच्ड, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठीक है, इसका हम इसका हमारे क्या होता है alpha alphabetic methods, the phonic methods, the broad methods and the sentence methods are associated with, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option C that is reading. ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है लर्निंग अ लैंग्वेज मीन, तो इसका हो जाएगा learning and using language skills in an appropriate situation, तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is an example of onomatopoeia, तो इसका मतलब होता है हिंदी में ध्वनि सूचक। क्या होता है इसका, ध्वनि सूचक, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बज। ठीक है, और नेक्स्ट है टी बी एल टी का स्टैंड, ये हमारे इसके, इसका फुल फॉर्म होता है टास्क बेस्ड लैंग्वेज टीचिंग, तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है story telling as a strategy in language teaching is aimed at, तो engaging learner with language, option C इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the which one of the following activities comes under the CALP, C A L P CALP, ठीक है। तो हो जाएगा क्या इसका हो जाएगा, इसका ऑप्शन हो जाएगा option D that is writing book review. Next question है, और ये क्वेश्चन जो है हमारा क्या है, ये सी टेट में आया हुआ है, ठीक है, प्री पी वाई क्यू क्वेश्चन है ये वाला, ठीक है। तो what is the status given to the English by the Indian constitution, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा option D associate official language, ठीक है। अब नेक्स्ट है, एक हमें पोएम दे रखी है, ठीक है, और ये जो पोएम है क्लास नाइन्थ की पोएम है, ठीक है ना। तो इसके इससे रिलेटेड क्वेश्चन दिए हुए हैं। वेयर वॉज द पोएट, तो पोएट कहाँ है, पोएट हमारा फॉरेस्ट में, ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा। Why did the poet want to take the less travel road, तो क्या in in the hope of discovering something new, तो ऑप्शन सी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what does the poet poet's long stare at the path signify, तो इसका हो जाएगा option A the time taken by the people to decide and make choice, सही है, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और जो क्वेश्चन नंबर 80 है ये आपका होमवर्क है, कमेंट बॉक्स में मुझे बताना है कि इसमें कौन सी फिगर ऑफ स्पीच मेंशन है, ठीक है। तो कमेंट बॉक्स में इस क्वेश्चन का आंसर जरूर दें। नेक्स्ट क्वेश्चन है dash me I will be happy to dedicate a few extra hour to the class, तो इसका हो जाएगा एस फॉर मी, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है you will have to remember that that dash John no one wants to work on his problem, तो अपार्ट फ्रॉम इसका हो जाएगा अपार्ट फ्रॉम जॉन, तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसको हमें क्या बताना है, ट्रांसफॉर्म करना है सुपरलेटिव सेंटेंस को इनटू पॉजिटिव सेंटेंस। तो देखो इसका क्वेश्चन है Alaska is one of the oldest place, तो इसका करेक्ट हो जाएगा option A that few place are as cold as Alaska, तो ठीक है ऑप्शन ए इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट हमें एक पैसेज दे रखा है और इससे बेस्ड हमारे क्वेश्चन दे रखे हैं, ठीक है, इसको सॉल्व करते हैं। What is the basis of civilized existence, तो लॉ, इसका लॉ हो जाएगा ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है how can the law be distinguish from the social rules, तो इसका आंसर हो जाएगा option A law apply to every citizen where social rules vary from one one society to another, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the outcome of breaking laws, तो ब्रेकिंग लॉ का जो आउटकम होगा वो पनिशमेंट ही होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Identify the word from the passage which means the action of using force or threat to do some something. तो इसका ऑप्शन सी हो जाएगा, कोर्सन हो जाएगा, C O E R C I O N हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसको हमने क्या करना है, कंटेंट ग्रामेटिकल एरर, कौन से उसमें एरर बता रखा है, ठीक है। तो, तो I don't recognise none of the politician who have been invited to the speakers today. तो इसमें जो एरर है, एरर हमारा पार्ट ए में है। तो यहाँ पर आई डोंट रिकॉग्नाइज नन की जगह होना चाहिए था एनी, नन की जगह होना चाहिए था एनी, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if if you if you jogging if your jogging clothes were not made of permeable fibre fabric you will drown तो इन योर स्वेट। तो इसका जो ग्रामेटिकल एरर दिया गया है वो हमारा ऑप्शन सी में दिया हुआ है, यू वुड होना चाहिए था विल की जगह, तो ठीक है, यू विल बी ड्रोन यहाँ पर गलत है, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और लास्ट क्वेश्चन हो जाएगा इसका, select the most appropriate pronoun, ठीक है। After the interview when I look back I was annoyed with, देखो योर सेल्फ होगा नहीं, विथ हिम सेल्फ होगा नहीं, देम सेल्फ होगा नहीं, तो ऑप्शन बचा myself, myself for not answering the question properly. तो ठीक है, ये हमने सॉल्व कर रखा है टू नाइन्टी क्वेश्चन, ठीक है। हमारे पेपर फर्स्ट के दोनों लैंग्वेज हमने सॉल्व कर दिए हैं। अभी कुछ बहुतों की क्वेरीज थी, ठीक है। पेपर जो मैंने पहले सॉल्व कराया था फर्स्ट लैंग्वेज इंग्लिश में, उसमें हमारे क्वेश्चन था 57, तो 57 में थोड़ा सा इसको करेक्ट करना है। तो what what are the walls in the poem, जो पोएम थी, थी इसमें मेड, तो हमारे केस में बनाया हिडन फीलिंग एंड थॉट, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। वहाँ पर मैंने सीमेंट और टाइटल बताया था, तो इसका आंसर ये गलत है, तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। एक बार अपना आंसर करेक्ट कर लें, ठीक है। और नेक्स्ट एक पैसेज था, इस क्वेश्चन में भी बहुत, इस जो पैसेज है इसमें भी बहुत कन बहुत लोग क्वेश्चन आ रहे थे, तो ठीक है। तो इसमें जो पहला क्वेश्चन है what should be the purpose of reading book, ठीक है, उस इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा to the to wait and consider, ठीक है। एक यहाँ ये पैसेज यहाँ पर लिखा हुआ है, देखो यहाँ पर एक चीज़ लिखा हुआ है, मैंने उस टाइम ध्यान से नहीं देखा तो ये गलत हो गया था। तो यहाँ पर लिखना है but to wait and consider, तो इसका आंसर हो जाएगा टू वेट एंड कंसिडर, का ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। और एक और क्वेश्चन था यहाँ पर, यहाँ पर ये what is the meant what what is meant by chewed and digested. देखो च्यूड एंड डाइजेस्टेड मतलब पहले प्रॉपर तरीके से च्यूई करा फिर हम डाइजेस्ट करते हैं, तो ठीक है। वैसे हम कोई बुक को पढ़ते हैं तो क्या करेंगे, पहले थॉरोली पढ़ेंगे फिर उसको अंडरस्टूड, तो ऑप्शन बी हमारा ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। तो यही ये हमने पूरा पेपर फर्स्ट के दोनों ही लैंग्वेज को हमने क्या कर दिया, डिस्कस कर दिए हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो एक बार चैनल को Subscribe करें और साथ ही इसको Share भी करें।